हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमें Fraction नंबर का HCF LCM किस तरीके से निकालेंगे और जो Decimal नंबर दे रखे होते हैं उनका HCF LCM किस तरीके निकालेंगे और सिंपल जो हमारे पास नंबर दे रखे हैं उसकी पावर नेगेटिव में दे रखी है तो उनका HCF LCM किस तरीके से निकालेंगे। ठीक है, तो आपको यहाँ दिख रहे होंगे कि हम किस टाइप के क्वेश्चन आज करेंगे इस वीडियो में। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर बोला गया है कि हमें यहाँ Fraction में नंबर दे रखे हैं और इनका LCM निकालना है। ठीक है, तो अगर आपको Fraction में नंबर दे रखे हैं और उनका LCM निकालना हो तो किस तरीके से निकालेंगे। तो आपको देखिए ये तो पता है कि जो ऊपर वाले नंबर है उनको क्या बोलते हैं, न्यूमिनेटर, और नीचे वाले नंबर को डिनोमिनेटर। तो अगर आपको LCM निकालना हो तो सबसे पहले आपको ऊपर वाले नंबरों का LCM निकालना है। LCM आप निकालोगे किसका, वन फाइव टू और फोर का, और नीचे वाले नंबर का आपको HCF निकालना पड़ेगा। ठीक है, तो थ्री सिक्स नाइन और ट्वेंटी सेवन। ठीक है, तो अगर आपको Fraction वाले नंबर का LCM निकालना है तो आपको क्या करना है, जो भी नंबर आपको ऊपर दे रखे हैं उनका LCM निकालेंगे और नीचे वाले नंबर का HCF निकालेंगे। ठीक है, तो आइए देखते हैं वन फाइव टू और फोर, इनका अगर मैं LCM निकालूं तो LCM क्या आएगा, वन फाइव टू और फोर। टू से किया तो वन फाइव वन और टू हो गया, फिर टू से किया तो वन फाइव वन और वन, फिर फाइव से किया तो वन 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 और वन। ठीक है, तो LCM क्या हो जाएगा हमारा, two into two into five, ये हो गया ट्वेंटी। ठीक है, अब हम नीचे वाले नंबर का क्या निकालेंगे, HCF निकालेंगे। ठीक है, तो हम HCF फाइंड करेंगे अब थ्री सिक्स नाइन और ट्वेंटी सेवन का। ठीक है, तो इनका HCF जो होगा वो तो थ्री होगा, क्योंकि थ्री जो है इन तीनों से डिविजिबल हो रहा है। ठीक है, तो हमारा जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है वो तो थ्री आ गया, और ऊपर वाले नंबर का जो LCM है वो कितना आ रहा है, ट्वेंटी आ रहा है। तो इन चारों का जो है LCM क्या होगा, ट्वेंटी अपॉन में थ्री हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा इसका आंसर होगा। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। अब सेकंड क्वेश्चन है, इसमें बोला है three by sixteen, five by twelve, seven by eighteen, इसका हमें जीसीडी निकालना है। ठीक है, ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइज़र। ठीक है, तो जीसीडी को हम क्या बोलते हैं, एक तरीके से HCF ही काउंट करते हैं इसे। ठीक है, तो अब हमें HCF अगर निकालना है किन्हीं भी Fraction नंबर का, तो इसमें हम क्या करेंगे, जो ऊपर वाले नंबर हैं उनका आपको HCF निकालना है। HCF निकालोगे थ्री फाइव सेवन का, और नीचे वाले नंबर का आपको क्या निकालना है, LCM निकालना है। ठीक है, तो सिक्सटीन ट्वेल्व और एटीन। तो HCF अगर निकालूं थ्री फाइव और सेवन का तो कोई भी कॉमन नहीं आएगा। ठीक है, कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है। तो हमारा जो HCF होगा थ्री फाइव और सेवन का वो वन हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं आ रहा है तो वन होगा उसका HCF। और LCM निकाल देते हैं सिक्सटीन, ट्वेल्व और एटीन का, ठीक है। तो HCF निकालेंगे, LCM निकालेंगे सिक्सटीन, ट्वेल्व और एटीन का। टू से किया एट आ गया, फिर सिक्स आ गया, ये नाइन आ गया, फिर टू से करेंगे तो ये फोर, थ्री और ये नाइन। अब दोबारा टू से किया तो ये टू, थ्री, नाइन और टू से किया वन, थ्री, नाइन, फिर थ्री से हो रहा है अब ये वन, वन, थ्री और ये एक बार और थ्री से होगा, ठीक है। तो इसका जो LCM होगा सिक्सटीन, ट्वेल्व और एटीन का, वो कैसे निकलेगा, two into two into two into two into three into three. तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा कितना आ रहा है, टू टू ज़ा फोर, टू ज़ा एट, टू ज़ा सिक्सटीन और सिक्सटीन इंटू नाइन करेंगे तो हम वन फोर्टी फोर इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो LCM हमारा ये आ रहा है। तो इसका जो जीसीडी है वो क्या होगा, वन अपॉन में वन फोर्टी फोर, जो कि हमारा ऑप्शन में नहीं है, ठीक है। तो अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन है हमारा, इसमें बोला है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, यहाँ पर बोला है जो Mixed Fraction हमें दे रखे हैं इसका हमें HCF फाइंड करना है, ठीक है। तो HCF कैसे फाइंड करेंगे, सबसे पहले इसको इम्प्रॉपर में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो फोर थ्री बाई एट दे रखा है, ठीक है। तो इसको इम्प्रॉपर में कैसे करेंगे, आठ को चार से गुना करेंगे पहले, चार अट्ठे बत्तीस और ऊपर वाला नंबर जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा हमारा पैंतीस बटे आठ हो गया, ठीक है। इसी तरीके से सेकंड हमारा है टू वन बाई टू, तो इसको कैसे करेंगे, टू टू ज़ा फोर और वन फाइव अपॉन में टू हो गया, और सिक्स थर्ड वाला हमारा है सिक्स वन बाई फोर, तो चार छः चौबीस और एक पच्चीस, तो पच्चीस बटे में चार, ठीक है। अब हमें जो HCF फाइंड करना है इन तीनों Fraction का करना है, ठीक है। तो अब HCF कैसे फाइंड करेंगे, अगर आपको Fraction वाले नंबर का HCF निकालना हो तो आपको सबसे पहले करना क्या है, ऊपर वाले नंबर का HCF निकाल लेना है जो ऊपर दे रखे हैं पैंतीस, पाँच और पच्चीस, ठीक है। तीनों के ऊपर वाले नंबर लिख दिए और नीचे हमारा क्या आएगा, LCM आ जाएगा नीचे वाले नंबर का आठ, दो और चार, ठीक है। तो अगर पैंतीस, पाँच और पच्चीस इन तीनों का अगर मैं HCF निकालूं तो क्या आएगा हमारा, इसका HCF आएगा हमारा पाँच हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि पैंतीस, पाँच और पच्चीस ये तीनों किससे डिविजिबल हो रहे हैं, पाँच से हो रहे हैं, तो हमारा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर इसका आ गया पाँच आ गया। ऐसे ही डिनोमिनेटर जो है नीचे वाले नंबर इसका LCM निकालेंगे तो LCM हमारा आठ आएगा, ठीक है। तो आठ, दो और चार का जो LCM है वो आठ हो गया, तो पाँच बटे आठ इसका HCF होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है हमारे पास, यहाँ पर दे रखा है फोर की पावर सेवन, फोर की पावर फाइव, फोर की पावर सिक्स, फोर की पावर फोर और इनका हमें LCM निकालना है। ठीक है, तो यहाँ दे रखा है फोर की पावर सेवन, फोर की पावर फाइव, फोर की पावर सिक्स और फोर की पावर फोर। अगर आपको इस टाइप के क्वेश्चन दे रखे हों और HCF है LCM निकालना हो तो कैसे करेंगे। अब यहाँ पर पूछा हमें LCM है, तो LCM में हम क्या करेंगे, जो भी सबसे बड़ी पावर वाला नंबर है, क्योंकि यहाँ पे पावर प्लस में दे रखी है, तो सबसे बड़ी पावर कौन सी है, सात है, तो फोर की पावर सेवन जो है इसका LCM हो जाएगा। इसी में अगर हमें HCF पूछा होता तो HCF होता है सबसे कम पावर वाला, तो चार की पावर चार इसका HCF होता। ठीक है, आगे देखते हैं। अब नेक्स्ट में हमें HCF पूछा है, तो अभी हमने पीछे देखा है कि जो सबसे कम पावर वाला है वो इसका आंसर होगा, तो सेवन की पावर फाइव इसका HCF हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब अगर आपको पावर जो है नेगेटिव दे रखी हो तो किस तरीके से आप HCF और LCM निकालेंगे। ठीक है, तो आपको कुछ नहीं करना है, जस्ट रिवर्स करना है। यहाँ फाइव की पावर माइनस इलेवन दे रखा है, फाइव की पावर माइनस नाइन, फाइव की पावर माइनस सिक्सटीन और फाइव की पावर माइनस टेन। ठीक है, तो सबसे बड़ा नंबर कौन सा है यहाँ पर पावर में, सबसे बड़ा नंबर जो है माइनस का नौ है और सबसे छोटा नंबर कौन सा है, माइनस का सोलह है। ठीक है, तो आपको वही करना है जो आपको पिछले क्वेश्चन में करा है। तो एच HCF जो होगा इसका सबसे छोटी पावर हमारी माइनस सोलह है, तो पाँच की पावर माइनस सोलह इसका HCF हो जाएगा और LCM क्या हो जाएगा, पाँच की पावर माइनस का नौ। ठीक है, तो हमारा LCM और HCF पूछा है तो पाँच की पावर नाइन हमारा ये है। ठीक है, ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला अगला क्वेश्चन हमारे पास है, छोटे से छोटा वह भिन्न जो छः बट्टे सात, पाँच बट्टे चौदह, दस बट्टे इक्कीस से पूर्णतः विभक्त हो जाए। तो इस टाइप के क्वेश्चन में हमें क्या करना है, हमें बोला छोटे से छोटा, मतलब कि आपको क्या करना पड़ेगा, LCM निकालना पड़ेगा। ठीक है, तो LCM कैसे निकालेंगे, आपने अभी सीखा है Fraction वाले नंबर का, तो ऊपर वाले नंबर का आपको LCM निकालना है, किसका, छः, पाँच और दस का, और नीचे वाले नंबर का आपको HCF निकालना है। ठीक है, सात, चौदह और इक्कीस। ठीक है, तो LCM निकाल लेते हैं पहले। तो LCM हमें निकालना है छः, पाँच और दस का, तो दो से करा तीन आया, पाँच हो गया और ये पाँच हो गया। फिर तीन से करेंगे तो ये एक, पाँच, पाँच और फिर पाँच से किया तो एक, एक और एक, तो इसको गुना करेंगे तो LCM कितना आ जाएगा, दो गुना तीन गुना पाँच, दो तीन छः, छः पंजे तीस। ठीक है, तो LCM तो हमारा कितना आ गया, तीस आ गया, और HCF कितना होगा, अब आपको दिख रहा होगा ये सेवन, फोर्टीन और ट्वेंटी वन है। ठीक है, तीनों के तीनों नंबर सात से डिविजिबल हैं, तो इसका HCF तो डायरेक्टली आप सात भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा तीस बटे में सात। ठीक है, तो तीस बटे सात इसका HCF होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला है हमारे पास, अब डेसिमल में अगर आपको नंबर दे रखे हैं और उसका HCF और LCM निकालना हो तो वो कैसे निकलेगा। देखिए यहाँ पर हमें निकालना है, LCM निकालना है, ठीक है। तो जो नंबर हमें दे रखे हैं zero point nine, zero point one eight, three point six, seven point two, zero point one four four, ठीक है। तो एक तो आप इस तरीके से कर सकते हैं, ज़ीरो पॉइंट नाइन है, इसको अगर मैं पी बाई क्यू की फॉर्म में कन्वर्ट करूँ तो नौ बटे दस हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही ज़ीरो पॉइंट वन एट है तो इसका डेसिमल हटाऊँ तो अठारह बटे सौ हो जाएगा, क्योंकि डेसिमल का जितने डिजिट हैं उतने ज़ीरो नीचे लगते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट हमारा थ्री पॉइंट सिक्स, तो थ्री सिक्स अपॉन में वन ज़ीरो हो जाएगा। और नेक्स्ट हमारा है सेवेंटी सेवन पॉइंट टू, तो ये हो जाएगा सेवेंटी टू अपॉन में टेन। और लास्ट हमारा है ज़ीरो पॉइंट वन फोर फोर, तो ये हो जाएगा वन फोर फोर अपॉन में वन थाउजेंड, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, आप Fraction वाले नंबर को लेके चलिए, ठीक है। लास्ट में हम इसको डेसिमल में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको ये दे रखे हैं, ठीक है। तो आपको निकालना क्या है, LCM निकालना है। तो LCM के लिए अभी बताया था कि ऊपर वाले नंबर का LCM निकलेगा, LCM निकलेगा ऊपर वाले नंबर का नौ, अठारह, छत्तीस, बहत्तर और एक सौ चवालीस का, ठीक है। और HCF निकलेगा नीचे वाले नंबर का दस, सौ, दस, दस और एक हज़ार, ठीक है। तो इसको हम कैसे करेंगे, LCM निकालेंगे इसका, तो आपका जो LCM है वो कितना आएगा, वो आएगा आपका एक सौ चवालीस आएगा, ठीक है। आप करके देख लीजिएगा इन सब का LCM कैसे निकलेगा, एक सौ चवालीस आ गया। और HCF देखिए यहाँ पर जो है दस है, सौ है, दस, दस और हज़ार है, तो कौन सा नंबर है जो इन सबसे डिवाइड हो रहा है, वो है दस, ठीक है। तो यहाँ पर आ गया हमारा टेन, ठीक है, ये टेन आ गया। अब आपको करना क्या है, यहाँ पर एक ज़ीरो दे रखा है तो यहाँ पर जो डेसिमल आएगा एक डिजिट के बाद आएगा, तो वन पॉइंट ज़ीरो फोर, ठीक है। अब देखते हैं कि डेसिमल नंबर का HCF किस तरीके से फाइंड करेंगे, ठीक है। तो आपको यहाँ पर दे रखा है two point four, zero point three six and seven point two, इनका हमें HCF निकालना है, ठीक है। तो बिल्कुल वैसे ही करेंगे जैसे अभी आपने पिछला क्वेश्चन किया है। तो टू पॉइंट फोर है तो इसको अगर मैं Fraction में निकालूँ तो ट्वेंटी फोर अपॉन में टेन हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही ज़ीरो पॉइंट थ्री सिक्स है तो ये हो जाएगा थर्टी सिक्स अपॉन में हंड्रेड हो जाएगा, और सेवन पॉइंट टू है तो ये हो जाएगा सेवेंटी टू अपॉन में टेन हो जाएगा, ठीक है। अब ये Fraction वाली फॉर्म में बन गए हैं हमारे पास, तो हमें निकालना है HCF। तो ऊपर वाले नंबर का आपको HCF निकालना पड़ेगा ट्वेंटी फोर, थर्टी सिक्स और सेवेंटी टू, और नीचे वाले नंबर का आपको LCM निकालना पड़ेगा। तो LCM निकालोगे आप दस, सौ, और दस का, ठीक है। तो ऊपर वाले नंबर का अगर मैं HCF निकालूं चौबीस, छत्तीस और बहत्तर, तो इसका तो आएगा HCF आपका बारह आएगा, ठीक है, बारह हो गया। और नीचे वाले नंबर का आपको LCM निकालना है तो LCM जो होगा इसका सौ होगा, तो यहाँ पर आएगा हमारे पास ज़ीरो पॉइंट वन टू इनका HCF हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका करेक्ट है। तो इस तरीके से आप HCF और LCM के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.